Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज की स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आप सब मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। स्टोरी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और आप सबके पास भी कोई स्टोरी हो तो आप अपनी स्टोरी हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, तो वहाँ से चेक करके आप अपनी स्टोरी हमें ईमेल कर सकते हैं। तो चलिए आज की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। मोंटू पंद्रह साल का शर्मीला लड़का था। मोंटू पड़ोस में चाचा के घर पर ट्यूशन के लिए जाता था। मोंटू की कजन सिमरन प्राइवेट ट्यूशन करवाती थी। मोंटू पढ़ाई में होशियार था और सिमरन का हर कहना मानता था। सिमरन भी मोंटू का अच्छे से ख्याल रखती थी। एक दिन सिमरन क्लास अलेवेंथ की लड़की रीना, प्रिया और आशा को साइंस का चैप्टर पढ़ा रही थी। उस टाइम ट्यूशन पर क्लास अलेवेंथ की तीन लड़कियाँ और मोंटू थे। सिमरन लड़कियों को लड़कों के प्राइवेट पार्ट के हिस्से का डायग्राम दिखाकर सिखा रही थी। तीनों लड़कियाँ काफ़ी कंफ्यूज दिख रही थी। तो सिमरन ने तीनों से पूछा, क्या हुआ, समझ आ रहा है या नहीं? तो तीनों ने अपना सर हिलाकर ना बोला। तब सिमरन ने पूछा, क्या तुम तीनों ने कभी अपने भाई या किसी भी लड़के का प्राइवेट पार्ट नहीं देखा है? तब रीना बोली, मैम मैंने अपने भाई का देखा है, पर उसको काफ़ी साल हो गया है और अब तो वो कई सालों से हॉस्टल में पढ़ता है, इसीलिए कभी देखने को नहीं मिला। प्रिया और आशा बोली, मैम हमने तो छोटे बच्चों का देखा है, वो भी दूर से, तो ज़्यादा कुछ याद नहीं। तीनों की बातें सुनकर सिमरन ने काफ़ी देर तक सोचा। फिर उसने मोंटू की ओर देखा। सिमरन को पता था कि मोंटू शर्मीला है, पर उसकी सारी बात मानता है। तो सिमरन ने सोचा कि मोंटू को न्यूड करके काम हो जाएगा, पहले मोंटू की शर्म कम हो जाएगी और लड़कियों को लड़के का प्राइवेट पार्ट का प्रैक्टिकली सीखने का मिल, मौका मिल जाएगा। फिर सिमरन मोंटू के पास गई और उसे सब कुछ समझाया। फिर मोंटू के शॉर्ट और टी शर्ट उतार कर सिर्फ अंडरवेयर में तीनों लड़कियों के पास लेकर आई। मोंटू को अंडरवेयर में देखकर तीनों लड़कियां हंसने लगी। तब सिमरन ने तीनों को कहा कि हंसना बंद करो, आज मोंटू तुम तीनों की साइंस चैप्टर में हेल्प करेगा। मोंटू शर्म की वजह से तीनों लड़कियों के सामने सर झुकाकर खड़ा था। फिर सिमरन ने कहा, चलो लड़कियों, आज तुम्हें लड़कों के प्राइवेट पार्ट प्रैक्टिकली समझाती हूँ। इतना बोलते हुए सिमरन ने मोंटू की अंडरवेयर भी उतार दी और मोंटू अपने दोनों हाथ पीछे करके खड़ा हो गया। तीनों लड़कियां मोंटू के ओर और करीब आ गईं। फिर सिमरन मोंटू का प्राइवेट पार्ट पकड़कर समझाने लगी। कुछ देर बाद सिमरन मैम को फ़ोन आ गया तो वो फ़ोन पर बात करने रूम से बाहर चली गई। ये देखकर तीनों लड़कियों से रहा नहीं गया और वो भी मोंटू की छोटी सूंड को टच करके देखने लगी।
अब तक मोंटू तीनों लड़कियों के साथ थोड़ा बहुत कंफर्टेबल हो गया था। मोंटू पहली बार काफ़ी एक्साइटेड फील करने लगा। मोंटू कुछ समझ पाता कि अचानक एक्साइटमेंट में उसका प्राइवेट पार्ट टाइट और लंबा हो गया। ये उसके साथ पहली बार हुआ था। तीनों लड़कियों को भी नज़र आया, पर इस बारे में उन्हें भी कुछ ज़्यादा पता नहीं था। और रीना हंसते हुए मोंटू का प्राइवेट पार्ट पकड़कर गोल गोल घुमाने लगी। प्रिया और आशा ने ये ये देखकर हंसने लगी। प्रिया मोंटू का गोटा पकड़कर हिलाने लगी। मोंटू का एक्साइटमेंट और ज़्यादा हो गया और वो कुछ समझ पाता इससे पहले ही तीनों लड़कियों के सामने उसका डिस्चार्ज हो गया। किसी को समझ नहीं आया कि क्या हुआ। फिर मोंटू ने ज़बरदस्ती रीना के हाथ में से अपना प्राइवेट पार्ट छुड़ाया और चेक करने के साथ ही अपने अंडरवेयर से साफ करने लगा। रीना को गुस्सा आया और वो मोंटू की गोटियां पकड़कर जोर से दबाने लगी। मोंटू दर्द से कूदने और चिल्लाने लगा तो रीना ने उसे छोड़ दिया और मोंटू दर्द से ज़मीन पर अपना प्राइवेट पार्ट पकड़कर लेट गया। ये देखकर तीनों लड़कियां जोर जोर से हंसने लगी। मोंटू की चीख सुनकर सिमरन आई और पूछने लगी, क्या हुआ? सिमरन ने देखा कि मोंटू अपना प्राइवेट पार्ट पकड़े ज़मीन पर लेटा हुआ है और उसे देखकर तीनों लड़कियां हंस रही थी। तभी प्रिया हंसते हुए बोली, मैम, रीना ने मोंटू का की बॉल्स को ज़ोर से दबा दी। सिमरन हंसकर बोली कि लड़कों का सबसे कमज़ोर हिस्सा उनकी बॉल्स होती है। अगर कोई लड़का तुम्हें परेशान करे या तुम्हारे साथ कुछ गलत करे तो उसकी बॉल्स पर हिट करना चाहिए। फिर सिमरन और तीनों लड़कियां मोंटू के पास गईं और उससे सॉरी बोला। मोंटू शर्माते हुए इट्स ओके बोला और सिमरन ने बोला, चलो चैप्टर कंप्लीट करते हैं। मोंटू भी रेडी हो गया और अपने दोनों हाथ पीछे करके खड़ा हो गया। फिर तीनों लड़कियों ने देखा कि मोंटू की बड़ी सूंड अब छोटी हो गई है। तो तीनों लड़कियों ने इस बारे में सिमरन से पूछा। सिमरन ने कहा, रुको जरा धीरे धीरे सब बताऊंगी। इसके बाद से सिमरन ने देखा कि उस दिन के बाद से मोंटू की शर्म कम हो गई है और उसका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ गया है। तो गाइस, यहीं पे मोंटू की स्टोरी ख़त्म होती है। आपको स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। स्टोरी अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और आप सबके पास भी कोई स्टोरी हो तो आप अपनी स्टोरी हमें ऐसा ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप अपनी स्टोरी हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, तो वहाँ से चेक करके आप अपनी स्टोरी हमें ईमेल कर सकते हैं।